हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम जानेंगे अनुस्वार के बारे में। अनुस्वार किसे कहते हैं और इसका प्रयोग कैसे करते हैं। इसके कुछ नियम पढ़ेंगे कि अनुस्वार कहाँ पर लगता है और कहाँ पर नहीं लगता है। तो आइए शुरू करते हैं। अनुस्वार किसे कहते हैं? अनुस्वार जो होता है students is a combination of अनु और स्वर। अनु और स्वर मिलके बनते हैं आपका अनुस्वार। स्वर के बाद आता है ये अनुस्वार। आपको पता है कि हिंदी व्याकरण में 11 स्वर है, तो इन 11 स्वरों के बाद लगता है आपका अनुस्वार। और इसकी जो लिपि चिन्ह है जिसके साथ हम लिखते हैं या इसका चिन्ह जो होता है वो बिंदु है। ठीक है, अब अनुस्वार का उच्चारण कैसा होता है? ये एक नासिक्य ध्वनि है। ठीक है, तो उच्चारण नाक से होता है। अब क्योंकि अनुस्वार हमारा अनुधन स्वर है, इसीलिए स्वर के बाद आने वाला इसको हम समझते हैं। इसका प्रयोग चिन्ह द्वारा ही प्रकट होता है। अब अनुस्वार कहाँ कहाँ पर लगाते हैं, अब ध्यान से सुनिए स्टूडेंट्स। ये देखिए, इसको हम पढ़ते हैं गंगा, लेकिन ये जब हम लिखते हैं ना तो ये है आपका ग ड गा, ठीक है, ग अन गा, गंगा, ठीक है, बट लिखते गंगा है। अब क्यों ऐसे लिखते हैं? ये अनुस्वार, ये जो डॉट लगा है यहाँ पे, ये बिंदु लगी है, ये हम कहाँ कहाँ पर लगाते हैं और इसका नियम क्या है जानेंगे। अब जैसे कि आप जानते हैं हिंदी व्याकरण में पांच वर्ग है, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। अब क वर्ग में आने वाले आपके व्यंजन है क, ख, ग, घ, अ, ठीक है। अब इसमें ये रूल आपका क्या बोलता है? यह नियम बोलता है कि यदि स्वर रहित पंचम वर्ण के बाद, अब गंगा, इसमें देखिए स्वर रहित पंचम वर्ण ये कौन सा है? अना है, ठीक है। ये कौन से वर्ग का है? ये क वर्ग का है। अब हमारा नियम बोलता है कि यदि स्वर रहित पंचम वर्ण के बाद उसी वर्ग का कोई भी व्यंजन आए, मतलब ये आपका जो अना है ये क वर्ग का है और उसके बाद क वर्ग का ही कोई भी व्यंजन आए, जैसे कि यहाँ पर ग आया है, क वर्ग का ही है, तो क्या होता है? तो जब हम लिखेंगे तो पंचम वर्ण के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग होता है। अब यहाँ पर पंचम वर्ग हमारा अन है, तो जब हम लिखेंगे शुद्ध हिंदी में तो ये हो जाएगा ग के ऊपर आपका अनुस्वार लगेगा, मतलब पंचम वर्ण के ऊपर आपका अनुस्वार का प्रयोग होता है। लेकिन जब हम उच्चारण करेंगे तो उसका उच्चारण होगा जो पंचमाक्षर की ध्वनि से ही उच्चारित होता है, जैसे गंगा, गंगा। वैसे ही आइए देखते हैं चंचल, ठीक है। अब हम इसको चंचल क्यों लिखते हैं? क्योंकि च वर्ग में देखिए च, छ, ज, झ, न्य, ठीक है। अब ये न्य जो है ये आपका कौन सा वर्ग का है? च वर्ग का पंचाम पांचवा अक्षर है, ठीक है। और उसके बाद ही उसी वर्ग का च आ रहा है, ठीक है। तो हमारा नियम क्या कहता है? यदि स्वर रहित पंचम वर्ग के बाद उसी वर्ग का एक कोई व्यंजन आए तो लेखन में ये च के ऊपर आपका अनुस्वार या फिर बिंदु लगता है और हम उच्चारण करते हैं चंचल। तो ये अन हट के अनुस्वार लगता है च के ऊपर, ठीक है। इसी तरह हम जानेंगे कि पंडित, जो कि एक ट वर्ग का शब्द है, कैसे लिखते हैं। अब देखिए पंडित, अब अण जो है आपका ट वर्ग का पंचम अक्षर है और उसके बाद ही उसी वर्ग का ड व्यंजन आ रहा है। तो अनुस्वार कहाँ लगेगा स्टूडेंट्स? प के ऊपर पंडित बनकर, ठीक है। ये जो अण है वो हट जाता है और उसके पहले जो व्यंजन है उसके ऊपर आपका अनुस्वार बिंदु की तरह लगता है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे त वर्ग का एक उदाहरण, दंत। अभी त वर्ग में त, थ, द, ध, न है, इसका पांचवा अक्षर कौन सा है? न है। तो यहाँ पर आपका ये स्वर रहित है, स्वर रहित मतलब इनकम्प्लीट, तो ये इनकम्प्लीट आपका एक व्यंजन है आधा न। तो उसके बाद आपका उसी वर्ग का एक व्यंजन आया जो कि त है, त आपका त वर्ग का ही है, ठीक है। तो इसके लिए हम कैसे शुद्ध हिंदी में लिखेंगे? द, और ये स्वर रहित व्यंजन को हटाकर द के ऊपर अनुस्वार लगाएंगे और फिर उसके बाद वाला व्यंजन को लिखेंगे, तो दंत बन जाता है द बिंदु त, ठीक है। अब प वर्ग का देखते हैं। प वर्ग में आपके कौन कौन से व्यंजन है? प, फ, ब, भ, म। अब पंप उदाहरण देखिए, यहाँ पर आपका स्वर रहित म है जो कि प वर्ग का है, ठीक है। स्वर रहित मतलब अधूरा। उसके बाद उसी वर्ग प वर्ग का एक व्यंजन प आया है, पंप। तो हम कैसे लिखेंगे शुद्ध अनुस्वार के साथ? प म हटा देंगे और इस प के ऊपर बिंदु या अनुस्वार लगाएंगे और फिर ये प लिखकर पंप लिखेंगे, ठीक है। तो ये आपका नियम क्या कहता है? यदि स्वर रहित पंचम वर्ण के बाद उसी वर्ग का कोई व्यंजन आए तो लेखन में पंचम वर्ण के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग होता है, लेकिन उच्चारण में वह पंचमाक्षर की ध्वनि से ही उच्चारित होता है। पांच वर्ग है, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, ठीक है। ये ध्यान में रखेंगे। एक कॉपी में आप पेपर में साइड में लिखेंगे उसके क्या क्या प वर्ग, त वर्ग, उन सब वर्गों के में कौन कौन से व्यंजन आते हैं और थोड़े एग्जाम्पल्स के साथ प्रैक्टिस कीजिए। आप देखेंगे आपको अनुस्वार कहाँ लगाना है, बहुत इजीली आ जाएगा। अब कुछ होते हैं हमारे ऊष्म व्यंजन, ठीक है। ऊष्म व्यंजन हमारे श श, स और ह है हिंदी व्याकरण में, ठीक है। अब इनसे पूर्व अनुस्वार का ही प्रयोग होता है। ध्यान में रखेंगे कितने ऊष्म व्यंजन है, चार है। अब इनसे पूर्व या पहले ही अनुस्वार का ही प्रयोग होता है। उदाहरण देखिए वंश। अब देखेंगे हम वंश को ऐसे नहीं लिखते, व श नहीं लिखते हैं, क्योंकि यह हमारा ऊष्म व्यंजन है, ठीक है। तो ऊष्म व्यंजन में क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे व अनुस्वार श। वैसे ही हंस, क्योंकि स भी हमारा ऊष्म व्यंजन है। ये दूसरा नियम है आपका अनुस्वार कहां पर लगने का। अब ये है अंशु, देखिए यहाँ पर भी श आपका ऊष्म व्यंजन है, तो हमेशा याद रखेंगे कि ऊष्म व्यंजन श श, स, ह के पूर्व अनुस्वार का प्रयोग होता है, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे तीसरा नियम, सम उपसर्ग के बाद अंतस्थ या ऊष्म व्यंजन, ठीक है। अब देखिए सम उपसर्ग के बाद अंतस्थ व्यंजन हमारे चार है, य, र, ल, व। अब इन चारों को या फिर ऊष्म व्यंजन श, स स, ह आए तो म के स्थान पर अनुस्वार लगता है। अब ये नियम को हम उदाहरण के साथ समझते हैं, जैसे समह धन सार। अब देखिए मैं पहले आपको शब्द बता देती हूँ। समह धन सार, समह धन यम, समह धन लाभ, समह धन वाद। अब हमारा तीसरा नियम का क्या कहता है कि अगर समह उपसर्ग के बाद, ये जो समह उपसर्ग के बाद हमारा कोई भी अंतस्थ व्यंजन आया जो कि य र ल व है या फिर श श स है, आ रहा है ये उदाहरण में स य ल व ये सब आ रहे हैं, तो इसको अनुस्वार में कैसे बदलते हैं, म को निकालेंगे और स के ऊपर बिंदु लगाकर बाकी का जो शब्द है लिखते हैं, ठीक है। ये म को हटाकर उसके पूर्व जो व्यंजन है उसमें अनुस्वार डाल के बाकी का शब्द लिखते हैं। तो समह धन सार संसार, समह धन यम संयम, समह धन लाभ समलाप, समह धन वाद संवाद, ठीक है। तो ये हो गए आपके तीन नियम। अब शब्द के अंत में अनुस्वार की स्थिति कैसे होती है, स्वयं, अह, ये सब आपके संस्कृत के शब्द है, तो शब्दांत मह अनुस्वार के रूप में लिखा जाता है।
अब अनुस्वार कहाँ नहीं लगता है ये भी जानना बहुत जरूरी है। अब आप देखेंगे कि क्योंकि अनुस्वार हमारा नासिक्य स्वर है तो हम जानेंगे कि पहले आप ये देख लीजिए, कुछ उच्चारण करके ये वाले शब्द देखेंगे। वांगमय, चिन्मय, जन्म, संपन्न, सन्मार्ग। ठीक है, अब हमारे कितने वर्ग हैं स्टूडेंट्स? पांच वर्ग है, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, और उसमें आए व्यंजन पांच पांच है, तो टोटल कितने हो गए हमारे? पच्चीस हो गए। ठीक है, तो अभी आप पहले इन वर्गों को याद रखेंगे और उनमें कौन-कौन से व्यंजन है वो भी ध्यान रखेंगे। अब हमारा नियम क्या कहता है कि कहां पर अनुस्वार नहीं लगेगा? जिन शब्दों में भिन्न भिन्न नासिक्य व्यंजन एक साथ प्रयुक्त होते हैं या फिर पंचमाक्षर द्वितीय रूप में प्रयोग होता है। द्वितीय रूप मतलब दो बार, द्वितीय मतलब द्वितीय मतलब आपका दो बार। ठीक है, तो इस केस में आपका क्या होता है, जैसे देखेंगे वांगमय, ठीक है, ये कौन सा, ये आपका नासिक्य व्यंजन है। ठीक है, अब देखेंगे इसको हम कैसे लिखेंगे। तो देखेंगे वांगमय, चिन्हमय, ये आपका हो गया। यहां पर आप यहां पर क्यों नहीं लगा रहे हैं जो बोलते हैं आपका अनुस्वार, क्योंकि देखिए ये जो म है ये आपका एक नासिक्य व्यंजन है। ठीक है, और ये जो आपका अन है, इस वांग्मय शब्द में आपके पास दो नासिक्य व्यंजन आ गए हैं। ठीक है, भिन्न भिन्न नासिक्य व्यंजन एक साथ प्रयुक्त हुए हैं, एक तो अन और दूसरा म, पंचमाक्षर। ठीक है, पंचमाक्षर द्वितीय रूप में, फिर द्वितीय रूप वाले ये आ गए। ठीक है, पंचमाक्षर आपका न है और ये संपन्न वाले शब्द में दो बार आया है, इसीलिए हम अनु इस संपन्न को ऐसे नहीं लिखेंगे, संपन्न नहीं लिखेंगे, ये गलत है। हम लिखेंगे संपन्न, आधा अधूरा न और पूर्ण न के साथ। क्यों? क्योंकि हमारा नियम क्या कहता है कि अनुस्वार कहां पर नहीं लगेगा, जहां पर पंचमाक्षर द्वितीय रूप में प्रयोग होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं पंचमाक्षर त वर्ग का पंचमाक्षर न है संपन्न में और ये दो बार आ रहा है, इसीलिए अनुस्वार नहीं लगता है। ठीक है, तो ये कुछ नियम आपको याद रखने हैं कि अनुस्वार कहाँ पर लगेगा और अनुस्वार कहाँ पर नहीं लगेगा। ठीक है, वैसे ही आप देखेंगे कि चिन्मय वाले शब्द में पंचमाक्षर न भी आ रहा है और म भी आ रहा है। चिन्मय को हम ऐसे नहीं लिखते हैं, चिन्ह मैं नहीं लिखेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें हमारा आ रहा है चिन्ह, और मैं। यहाँ पर आपका न भी पंचमाक्षर है और म भी पंचमाक्षर है। ठीक है, देख रहे हैं ना, म भी है और न भी है, इसीलिए हम इसको ऐसे अनुस्वार के साथ नहीं लिखते हैं। वैसे भी जन्म इसमें भी दो है, इसीलिए हम इसको जन्म लिखते हैं। ठीक है, जन्म नहीं लिखते हैं। ठीक है, तो यही आप नियम को साइड में रखेंगे, कुछ उदाहरण लेंगे और देखेंगे, आप इजीली कर पाएंगे। ठीक है, कुछ कुछ छोटे छोटी चीजें आपको ध्यान में रखना है कि अनुस्वार कहाँ पर लगता है उसके नियम, और अनुस्वार कहाँ पर नहीं लगता है उसका भी नियम आपको आनी चाहिए। अब दूसरा नियम हमारा जहां पर अनुस्वार नहीं लगेगा वो है यदि पंचम वर्ण में य व ह से पूर्व आए तो उसका अनुस्वार रूप नहीं लगता है, बल्कि पंचम वर्ण अपने मूल रूप में लिखा जाता है। जैसे देखिए मान्यता, ठीक है, अब मान्यता में यहाँ पर य आया, पुण्य में य आया, उन्हें में ह आया, तुम्हें में ह आया और अन्य में य आया। तो हमारा नियम क्या बोलता है कि अगर पंचम वर्ण य व ह से पूर्व आए, ठीक है, पंचम वर्ण हमारा न भी है, अण भी है, न म न, ये सारे हमारे पंचम वर्ण, पंचम वर्ण है। न अण म और न हमारे पंचम वर्ण है। तो यदि य व और ह से पहले ये पंचम वर्ण कोई भी आए तो हमारा अनुस्वार नहीं लगता है। ठीक है, तो मान्यता को हम ऐसे नहीं लिख सकते हैं, मान्यता गलत है, पुण्य गलत है, उन्हें गलत है, तुम्हें गलत है और अन्य भी गलत है। क्यों? क्योंकि हमारा नियम कहता है कि अगर सिर्फ य व ह से पहले कोई भी पंचम वर्ण आए तो यह अनुस्वार में बदलता नहीं है। ठीक है, ये स्वर रहित पंचम वर्ण, स्वर रहित पंचम वर्ण मतलब अधूरा, न अधूरा है, अण अधूरा है, न उन्हें में अधूरा है, म यहाँ पर अधूरा है और न यहाँ पर भी अधूरा है। तो ये जो अधूरे या स्वर रहित हमारे पंचम वर्ण हैं, ये अनुस्वार में नहीं बदलते हैं। कब नहीं बदलते हैं? जब उनके बाद या तो य, व और ह आता है। ठीक है, तो इसको भी आपको बहुत ध्यान में रख के आपको उदाहरण के साथ प्रैक्टिस करना है। तो आइए हम करते हैं कुछ नासिक्य व्यंजनों के साथ पर अनुस्वार लगाइए। अब देखिए अनक, ठीक है, अब ये जो है ये आपका पंचम वर्ण है, कौन से वर्ग का? क वर्ग का। तो ये क्या हो जाएगा? अंक, क्योंकि पंचम वर्ग का व्यंजन से पहले हम अनुस्वार लगाते हैं। वैसे ही ये क्या हो गया? ये हो जाएगा आपका शंख, अब ये क्या हो जाएगा? ग, अन, गा, गंगा। हम ये सब कैसे लिख रहे हैं स्टूडेंट्स? क्योंकि अन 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 ये सब आपके पंचम वर्ग के व्यंजन है और ये सब स्वर रहित व्यंजन है। अधूरा दिखा रहा ना, ये जो हलंत है इसका मतलब है कि ये सब अधूरे हैं। ठीक है, अब चंचल को कैसे लिखेंगे? ये भी आपका पंचम वर्ग है तो ये हो जाएगा आपका चंचल। ये भी देखिए पांचवा वर्ग है तो ये हो जाएगा पांचवा व्यंजन है तो पंचम। घ, ये अण आपका स्वर रहित मतलब अधूरा और पंचमाक्षर है तो ये हो जाएगा आपका घंटा। फिर ये भी स्वर रहित है, कंठ। न आपका स्वर रहित है, पंचमाक्षर है तो दंत। म आपका पंचमाक्षर है, अधूरा है, स्वर रहित है तो चंपा। तो इस हिसाब से आप अनुस्वार लगा सकते हैं। अब एक और उदाहरण के साथ करेंगे। योग्य वर्ण पर अनुस्वार लगाएंगे। बंदूक, हमें पता है कि हमें बंदूक जैसे हम उच्चारण करते हैं तो क्योंकि ब पहले आता है फिर न आता है, बंदूक, इसीलिए हम बिंदु ब के ऊपर लगाएंगे। अब सुंदर, सुंदर तो सु के ऊपर हम अनुस्वार या फिर बिंदु लगाएंगे। मन गल, तो हमारा न का जो उच्चारण है वह म के बाद आता है, इसीलिए म के ऊपर लगेगा आपका बिंदु या अनुस्वार। शंकर, शंकर, ठीक है। अब पतंग, पतंग तो कहां पर आ रहा है? त के बाद आ रहा है तो त के ऊपर लगेगा। अंगूर, अंगूर तो अ के बाद आपका नाक नासिक के ध्वनि आ रही है तो अंग अ के ऊपर लगेगा आपका बिंदु। सतरंगा, सतरंगा, र के बाद आ रहा है तो र के ऊपर लगेगा आपका बिंदु। बंगाल, बंगाल तो ब के बाद आ रहा है तो ब के ऊपर लगेगा। जंग, जंग, जंग तो ज के बाद आ रहा है उच्चारण तो ज के ऊपर लगेगा आपका अनुस्वार। वैसे ही बंदर, बंदर तो ब के बाद आपको न की ध्वनि आ रही है तो अनुस्वार आपका ब के ऊपर लगेगा। जयंती, जयंती तो य के बाद न सुनाई दे रहा है तो य के ऊपर लगेगा आपका अनुस्वार।
तो स्टूडेंट्स, इसके साथ हमने आज विस्तार में अनुस्वार के बारे में पढ़ा, उसके नियम के बारे में पढ़ा और ये भी पढ़ा कि अनुस्वार कहाँ पर नहीं लगाने हैं, उसके भी कुछ नियम पढ़े उदाहरण के साथ। तो आपको अभी क्या करना है, एक पेपर में ये सारे नियम अच्छे से लिखना है और आपको पांच वर्ग भी लिखने हैं। उनमें से मेन इंपॉर्टेंट है पांच वर्ग लिख के आप पांचवा या जो पंचमाक्षर वर्ग है, व्यंजन है इन पांचों वर्ग का, उनको पहले नोट डाउन करेंगे, क्योंकि उसी के आधारित पे हमारे नियम है जहां पर आपका अनुस्वार लगता है या नहीं लगता है। ठीक है, तो इसके साथ कुछ उदाहरण प्रैक्टिस कीजिए, आपको फ्यूचर में कोई भी अनुस्वार वाले शब्द में गलती नहीं होगा, ये मैं आपसे आ, मतलब डेफिनेटली बोल सकती हूँ अगर आपने बहुत प्रैक्टिस किया अनुस्वार के नियम के अनुसार। ठीक है, तो स्टूडेंट्स अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe जरूर कीजिए। डाउट्स है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, I will definitely try to clear it. Okay students, thank you.